उत्तर प्रदेश पुलिस में आज कॉन्स्टेबल पद के लिए सबसे बड़ी लिखित भर्ती परीक्षा आयोजित हो रही है, जिसमें 60,244 पदों के लिए 48 लाख आवेदक शामिल होने वाले हैं। पहले चरण में आज से लेकर रविवार तक यानी कि 25 अगस्त तक दो शिफ्ट में ये परीक्षा होगी। इसमें करीब 30 लाख परीक्षार्थी हिस्सा लेंगे। फिर दूसरे चरण में 30 और 31 अगस्त को दो शिफ्ट में परीक्षा आयोजित की जाएगी और इसमें 18 लाख परीक्षार्थी हिस्सा लेने वाले हैं। पिछली बार जो परीक्षा हुई थी उस वक्त प्रश्न पत्र लीक हो गया था, जिसकी वजह से ये कांस्टेबल भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई थी और परीक्षा देने वाले आवेदकों का कई दिन तक आंदोलन चला था, जिसके बाद सरकार ने दोबारा परीक्षा आयोजित कराने का फैसला लिया था और आखिरकार ये दिन आ गया है। अब लोग परीक्षा देने के लिए पहुंच रहे हैं। तमाम अभ्यर्थी परीक्षा सेंटर पर पहुंच चुके हैं, वहां पर उनकी जांच की जा रही है। लेकिन बड़ा सवाल यही है, अभ्यर्थियों के मन में पेपर लीक का डर बैठा हुआ है। आपको बता दें, यूपी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा जो पिछली बार हुई थी तो प्रश्न पत्र लीक हो गया था, जिसकी वजह से ये परीक्षा रद्द कर दी गई थी। अब ये तस्वीरें आना शुरू हो चुकी हैं परीक्षा केंद्रों से, जहां पर पहुंच रहे हैं तमाम अभ्यर्थी और ये परीक्षा कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। दो चरणों में ये परीक्षा होनी है। आज से लेकर रविवार तक पहले चरण में ये परीक्षा होगी, जिसमें लाखों परीक्षार्थी बैठेंगे। करीब 48 लाख आवेदक इस परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं। तो पहले चरण में करीब 30 लाख परीक्षार्थी शामिल हो रहे हैं। तीन दिन तक दो शिफ्ट में ये परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। तस्वीरें रेलवे स्टेशन से भी सामने आई हैं, जहां पर पिछले शाम को ही पहुंच चुके थे परीक्षार्थी परीक्षा देने के लिए और ये तैयारी करते हुए परीक्षार्थी नजर आए। वहीं पर रेलवे स्टेशन पर ही आराम करते हुए देखे गए। अब आज परीक्षा केंद्रों पर पहुंच चुके हैं, वहां पर उनकी जांच पड़ताल की जा रही है, जिसके बाद चेकिंग करने के बाद उनकी परीक्षा अब शुरू हो जाएगी। परीक्षा रद्द करने की मांग पर छात्रों ने पहले आंदोलन किया था, जिसके बाद आखिरकार यूपी सरकार ने फैसला लिया। एक बार फिर से अब कांस्टेबल परीक्षा आयोजित की जा रही है। हमारे सहयोगी Tanishq Punjabi हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तनिष्क, परीक्षा केंद्रों से ये तस्वीरें हमने देखी, साथ ही रेलवे स्टेशन से भी हमने तस्वीरें देखी जहां पर परीक्षार्थी आराम करते हुए नजर आए। दूर दराज के इलाकों से आते हैं परीक्षा सेंटर पर परीक्षा देने के लिए, लेकिन डर एक ही है कहीं पेपर लीक ना हो जाए।
जी ज़रूर। अ, मैं आपको बता दूं ये बहुत ही उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती मानी जाती मा, मानी जा रही है, क्योंकि एक बार में ही लगा पूरे के पूरे साठ हज़ार, सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई पुलिस कांस्टेबल के लिए और सबसे बड़ा मास रिक्रूटमेंट ड्राइव इसे बोला जा रहा था। जैसे कि आपने बताया कि पिछली बार पेपर लीक हो गया था और सरकार ने वादा किया था कि छः महीने के अंदर हम ये पेपर वापस करवाएंगे, तो छः महीने के अंदर अब ये पेपर वापस हो रहा है और ये वापस तब हो रहा है जब सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने एक कानून ला, कानून लागू कर दिया है, एंटी, एंटी चीटिंग Anti paper leak anti paper leak law को लेकर। लेकिन मैं आपको बता दूं, मैं इस वक्त Awadh girls Awadh girls degree college में हूं, लखनऊ में। ये आप देख सकते हैं, ये वो एंट्रेंस है। अभी धीरे धीरे जो अभ्यर्थी, जो एस्पिरेंट्स हैं, अभ्यर्थी हैं, वो आना आना शुरू हो गए हैं। ये भीड़ धीरे धीरे बढ़ेगी और क्योंकि पहली शिफ्ट जो है 10 बजे है, उसकी एंट्री साढ़े नौ बजे तक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पुलिस सिक्योरिटी भी है, धीरे एक एक करके चेकिंग भी हो रही है। मैं आपको सबसे पहले सिक्योरिटी मेजर्स के बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि इस बार जो है सरकार ने बहुत ध्यान दिया है सिक्योरिटी मेजर के ऊपर कि किसी तरीके की चीटिंग, किसी तरीके का पेपर लीक कुछ भी ना होने पाए। तो सबसे पहले एक तो बहुत ही थरो सिक्योरिटी चल रही है, बायोमेट्रिक से एंट्री हो रही है इस बार, बायोमेट्रिक स्कैन हो रहा है, जिसके जिसका आधार कार्ड से मैच नहीं होगा उसको एंट्री नहीं मिलेगी। आप अपने सामने देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है राखी निकली हुई है, राखी, क्लचेस, कुछ भी जिसमें संदिग्ध कुछ भी हो सकता है, किसी भी तरीके का जो सामान है, एक्स्ट्रा पेपर किसी भी तरीके का, वो कुछ भी नहीं ले जाने दिया जा रहा है। आप सामने देख सकते हैं अपने चूड़ियाँ, राखी, क्लचेस, हेयर क्लिप, ये सब कुछ निकाल दिया जा रहा है और कुछ भी अंदर नहीं लाने दिया जा रहा है सिक्योरिटी के चलते। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से जो है अंदर अंदर की किस तरीके से तैयारी है। एक तो यहाँ पर कॉलेज के अपने सीसीटीवी कैमरा है, तो सीसीटीवी कैमरा सीसीटीवी कैमरा का कॉलेज में ही एक कंट्रोल रूम बना हुआ है और प्रिंसिपल, कॉलेज के प्रिंसिपल इंचार्ज हैं इस पूरी चीज़ के, इस पूरी चीज़ को लेकर पूरे यहाँ पे इस कॉलेज में एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए। लेकिन प्रिंसिपल के ऊपर जो है एक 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 मजिस्ट्रेट भी हैं जो उसको ओवरसी करेंगे। तो काफ़ी बड़े स्तर पर ये एग्ज़ाम काफ़ी बड़े स्तर पर ये एग्ज़ाम हो रहा है। लखनऊ के अंदर लखनऊ के अंदर लगभग इक्यासी सेंटर हैं और इन हर हर सेंटर की जिम्मेदारी एक मजिस्ट्रेट को दी गई है। जो पेपर जो आ रहा है, जो क्वेश्चन पेपर आ रहा है, उसकी भी ट्रैकिंग की जाएगी। अगर उसका किसी तरीके से रूट बदला गया तो वो भी इन्फॉर्म किया जाएगा कंट्रोल रूम में। जगह जगह कंट्रोल रूम भी बने हुए हैं। तो काफ़ी हैवी सिक्योरिटी के अंदर ये एग्जाम हो रहा है। मैं एक बार आपको फिर तस्वीरें दिखाना चाहता हूँ कि देखिए आप यहाँ पे पुलिस पुलिस पुलिसकर्मी मौजूद हैं और हालांकि अभी स्टूडेंट, अभी एस्पिरेंट्स अभी एस्पिरेंट्स उतने नहीं आए हैं, अभी पहली शिफ्ट का एग्जाम शुरू होने में थोड़ी देरी है, लेकिन आप देख सकते हैं किस तरीके से चेकिंग चल रही है, आ, आ, किस तरीके से चेकिंग चल रही है, वहाँ पे स्कैनिंग चल रही है, बॉडी चेकअप भी चल रहा है। तो इस तरीके से पूरी कड़ी सुरक्षा के अंदर ये एग्ज़ाम कराया जा रहा है। और पिछली बार ये एग्ज़ाम हुआ था चार शिफ्ट में दो दिन के अंदर, मतलब हर हर दिन दो हर दिन दो शिफ्ट। अब जो है ये अक्रॉस फाइव डेज हो रहा है, तो काफ़ी ताकि लोड डिवाइड हो सके स्टूडेंट्स का, बच्चों का, इसीलिए एग्ज़ाम ये बांट दिया गया है पाँच दिन के अंदर। हर दिन लगभग नौ से दस लाख अभ्यर्थी इसका ये एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो ये जो हो रहा है ये तेईस, चौबीस, पच्चीस और तीस और इकतीस, ये पाँच दिन को ये एग्ज़ाम ये एग्ज़ाम हो रहा है। तो इस तरीके से जो लोड है वो डिवाइड किया गया है और काफ़ी पुलिसकर्मी जो हैं तैनात हैं।
काफ़ी पुलिसकर्मी तैनात हैं और सबसे ज़्यादा रोल यहाँ पे मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट्स का है। मैं आपको बता दूं तेईस सौ मजिस्ट्रेट और पच्चीस हज़ार पुलिसकर्मी पूरे के पूरे डिप्लॉय हुए हैं और हर सिक्सटी सेवन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है सिक्सटी सेवन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है question paper question paper strong rooms में रखा गया है। पहली शिफ्ट 10 से 12 बजे के पेपर की, दूसरी शिफ्ट 3 से 5 बजे के पेपर की। लगभग साढ़े नौ लाख से 10 लाख के बीच अभ्यर्थी रोज ये एग्जाम देंगे। केवाईसी और बायोमेट्रिक के वेरिफिकेशन के बिना कैंडिडेट को नहीं जाने दिया जाएगा। 1100 से ज्यादा सेंटर, लगभग 1200 सेंटर के आसपास टोटल पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर हैं। लगभग 1200 से ज़्यादा सेंटर पूरे पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर हैं और 2300 से ज़्यादा मजिस्ट्रेट और 25,000 पुलिसकर्मी डिप्लॉय हुए हैं उस पूरी इस इस पूरे इस पूरे कार्य को लेकर। लखनऊ की मैं बात करूं तो टोटल इक्यासी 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 एग्जामिनेशन सेंटर हैं। तो आप देख सकते हैं कैसे किस तरीके से चेकिंग चल रही है, पूरी कड़ी चेकिंग, पूरी कड़ी आ, आ, कड़ी चेकिंग चल रही है, क्योंकि सबसे बड़ा कंसर्न ये है क्योंकि मैं आप साठ लगभग सैंतालीस लाख अब अभ्यर्थी इसे इसे इस पेपर को देने आए थे पिछली बार और ये रद्द हो गया था प्रोटेस्ट के बाद, पेपर लीक पेपर लीक साबित हुआ था कि पेपर लीक हुआ है। तो इस इसीलिए इसीलिए बहुत ही कड़ी सुरक्षा में इस बार ये पेपर कराया जा रहा है और अलग-अलग जगहों से, उत्तर प्रदेश के दूर-दूर गांव से लोग ये पेपर देने आते हैं। हम अभी यहाँ से थोड़ी दूर वहाँ पे फुटपाथ पे लोग मैट बिछाकर सो रहे थे। तो इस तरीके से स्पेशल ट्रेन भी चलाई गई है अभ्यर्थियों के लिए अलग-अलग जगह से उत्तर प्रदेश, उत्तर उत्तर प्रदेश में।
जी।
और अभी जो है बस कुछ ही देर में पहली शिफ्ट शुरू होगी। धीरे-धीरे देखिए आप जैसे देख सकते हैं धीरे-धीरे अभ्यर्थी आना शुरू हो गए हैं और पहली शिफ्ट जो है 10 बजे शुरू होगी, जिसकी एंट्री साढ़े नौ बजे बंद हो जाएगी। जी।
शुक्रिया आपका तनिष्क इस तमाम जानकारी के लिए।